बच्चे लास्ट वाली हमने आपकी क्लास में पढ़ा था some basic concept of chemistry 11th class का ये फर्स्ट चैप्टर आपके बेसिक कंसेप्ट कर रहे हैं हम। तो लास्ट आपकी क्लास में हमने पढ़ा था आपके यूनिट्स के बारे में, SI यूनिट्स क्या होते हैं। तो बच्चे आज हम डिस्कस करेंगे मास एंड वेट के बारे में। तो आप बच्चे मोस्ट ऑफ इसमें कंफ्यूज रहते हो क्या होता है मास और वेट, ठीक है, दोनों सेम टर्म्स तो नहीं होते हैं, समटाइम आप रॉन्ग भी लिख देते हो बच्चा। तो मास और वेट बच्चे जान लो ये अलग-अलग क्वांटिटीज़ हैं, ठीक है। तो दोनों की ये देखो, first mass of substance is the amount of matter present in it. तो मास क्या होता है, किसी भी सब्सटेंस का अमाउंट होता है जो उसमें प्रेजेंट होता है, ठीक है। जैसे मतलब आप कुछ भी एग्जांपल ले लो, जैसे हम, अ, वाटर की एग्जांपल ले, ले लेते हैं, ठीक है, फाइव एम एल वाटर है, ठीक है, तो वो उसका फाइव एम एल वाटर हो गया, ठीक है। तो उसमें जो मैटर प्रेजेंट है किसी भी चीज़ में तो उसको मास बोलते हैं, ठीक है। वेट क्या होता है, जो मतलब उसकी फोर्स होती है, ठीक है, फोर्स मतलब जो उसकी फोर्स एग्जिस्ट करती है by gravity on a an object. तो जब भी उसको ग्रेविटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट मतलब ग्रेविटी की वजह से जो वेट है वो एग्जिस्ट करता है, ठीक है, कौन सी फोर्स है उसकी। The mass of a substance is a constant varies its weight may vary from one place to another due to change in gravity. तो मास क्या होता है, किसी भी सब्सटेंस का वैसा ही रहता है, ठीक है, जितना उसका है उतनी ही वो स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, ठीक है। तो वेट क्या है, वेट क्या होता है, वेट चेंज होता है, ठीक है। वेट कैसे चेंज होता है, जैसे ग्रेविटी की वजह पे वजह से चेंज होता हो जाता है। मतलब अगर आप किसी अभी अर्थ पे हो, आपका वेट 56 है, तो दूसरे प्लेनेट पे ग्रेविटी की वजह से आपका वेट मतलब बदल जाएगा। तो मास क्या होता है, मास आपका सेम रहेगा लेकिन वेट आपका वेरी करता है ड्यू टू ग्रेविटी बच्चे, क्योंकि अलग-अलग प्लेनेट के ऊपर अलग-अलग ग्रेविटी है तो वहाँ पे आपका वेट वेरी, वेरी करेगा। The mass of a substance, substance can be determined very accurately by using an analytical balance. तो जो मास होता है बच्चे वो मतलब वेरी एक्यूरेटली हम किसी भी सब्सटेंस का डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है, अ, बैलेंस करके, एनालिटिकल बैलेंस का यूज़ कर, कर करके आप इसका किसी भी सब्सटेंस का मास इजीली फाइंड कर सकते हो। पता चला बच्चे मास एंड वेट क्या होता है। तो नेक्स्ट है आपकी टर्म बच्चे, इंपॉर्टेंट टर्म वॉल्यूम। तो वॉल्यूम के बारे में आप मोस्ट आप छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हो। Volume has the units of length cube. तो वॉल्यूम, वॉल्यूम है उसके बच्चे क्या यूनिट्स होते हैं, लेंथ क्यूब यूनिट्स होते हैं हमारे।
ठीक है। Volume को आप बच्चे डिफाइन करते हो एम से, ठीक है, तो इसके यूनिट्स एम है, तो हमारे पास एम क्यूब आएगा, ठीक है, तो इसके एम क्यूब आएँगे और इसके सेंटीमीटर्स भी आ सकते हैं बच्चे, सेंटीमीटर क्यूब और डायामीटर क्यूब। तो एक कॉमन यूनिट हम इसको लीटर में मेजर करते हैं volume को, ठीक है। तो जैसे हमारे पास वन लीटर मिल्क है तो हम इसको volume को लीटर में मेजर करते हैं, बट ये इसके ऐसा यूनिट्स नहीं है। जब भी आप ऐसा स्टैंडर्ड यूनिट्स इसके यूज़ करोगे तो आप इसको एम क्यूब से मेजर करोगे, सेंटीमीटर से, डायामीटर से, ठीक है। Use for measurement of liquids, तो लिक्विड्स के यूज़ के लिए जैसे आप बोलोगे वन लीटर आपके पास है तो आपके पास ऐसे बोलोगे वन थाउजेंड मिली लीटर, ठीक है, उसको मिली लीटर्स में चेंज करना पड़ेगा। जैसे आपके पास वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब है तो आप उसको वन डायामीटर क्यूब में मेजर करोगे, ठीक है। नेक्स्ट is density. तो डेंसिटी क्या होती है बच्चे? तो डेंसिटी जो होती है इसका जो आपका सिंबल होता है रो होता है, ठीक है, ऐसे इसका सिंबल होता है, तो इसको रो बोलते हैं बच्चे, ठीक है। डेंसिटी में डेंसिटी का मतलब आपकी बेसिकली वैल्यू होती है, तो डेंसिटी आपकी डिफाइन करती है बच्चे। डेंसिटी में आप डिफाइन करोगे मास बाय volume, ठीक है, mass having symbol V M and volume having V, तो इनके यूनिट्स भी आप इनके बेसिस पे लिखोगे, ठीक है। तो क्या लिखोगे आप, density of substance is is its amount of mass per unit volume. SI units of density is equal to SI unit of mass by SI unit of volume. तो मास के यूनिट्स हम अभी करके हटे थे पीछे, तो केजी आएँगे, तो volume के अभी किए हमने एम क्यूब जहाँ KG M M by cube आ गया, उसको आप ऐसे भी लिख सकते हो केजी एम माइनस क्यूब, ठीक है। जब भी आप एम क्यूब एम क्यूब को ऊपर लेके जाओगे तो वो माइनस में चेंज हो जाएगा। This unit is quite large and a chemist often express density in gram centimetre cube. तो बच्चे ये केजी में यूनिट्स थोड़े से लार्ज हो जाते हैं, लेकिन जो केमिस्ट वगैरह होते हैं वो इसको ग्राम्स में रिप्रेजेंट करते हैं। तो next term is temperature. Temperature is the important term. तो the common scales to measure, मतलब ये कॉमन स्केल होता है जो टेम्परेचर को मेजर करता है। तो इसको आप सेल्सियस में लिखोगे, degree of Celsius, degree of Fahrenheits, तो केल्विन, तो K is the S I units, तो के इसके केल्विन एस आई यूनिट्स हैं। तो बच्चे के को आप ऐसे रिप्रेजेंट करते हो, मैंने शो किया हुआ है। तो नेक्स्ट एक आपके लिए special, temperature below zero degree Celsius, negative value below होता है जीरो डिग्री सेल्सियस में, तो उसकी नेगेटिव वैल्यू होती है। Are possible in Celsius scale but in Kelvin scale. Negative temperature temperature is not possible. तो नेगेटिव टेम्परेचर बच्चे पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है।
सिर्फ सेल्सियस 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 में इंपॉर्टेंट होता है, मतलब पॉसिबल होता है, बट केल्विन में नहीं होता है, ठीक है। तो बट टेम्परेचर कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, ठीक है, किसी का। नेक्स्ट एक साइंटिफिक नोटेशन। तो बच्चे ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका इस चैप्टर का। तो इसमें आपके इसके बेसिस पे न्यूमेरिकल भी है। तो समटाइम आपके पास बच्चे क्या होता है, बहुत सारी वैल्यूज आ जाती है। जैसे आपके पास जैसे आ गया ये zero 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 five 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 six six, ठीक है, ऐसे कितनी सारी वैल्यूज आ जाती है, जैसे five six zero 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 this one that, मतलब ऐसी वैल्यूज आ जाती है। तो जो ऐसी वैल्यूज होती है आप उनको ऐसे थोड़ा लिखोगे, जैसे आपने आपके पास टेन जीरोज़ है, फाइव सिक्स के पीछे ऐसे लिख लो, ऐसे मान लो बच्चा आपके पास ऐसे है, ऐसे लिखा हुआ है five six zero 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 zero, मतलब बहुत सारे जीरोज़ है। तो ये बहुत ज़्यादा बड़ी टर्म हो जाती है। तो इनको लिखने के लिए आपके पास साइंटिफिक नोटेशंस का यूज़ करते हो आप। तो इसमें क्या होता है, in which any number can be represent in the form of n into ten n. तो उसको आप एन इंटू टेन एन में एक्सप्रेस करते हो, ठीक है। वहाँ पे आपका जो एन है वो एक्सपोनेंट है, जो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, और आपका जो एन है वो भी वेरी करता है वन टू टेन, ठीक है। फॉर एग्जांपल देखो हमारे पास ये लिखा हुआ है two three two point five zero eight, तो आप इसको कैसे लिख सकते हो, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, जैसे देखो आप two point three two five zero eight into ten to the power two, ये ऐसे लिख सकते हो आप। नेक्स्ट आपके पास एक और दिया गया, तो इसको देखो zero point zero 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 one six, तो इतना थोड़ा सा अजीब लगता है, इसको आप कैसे लिख सकते हो, वन पॉइंट जो आपके पास उसके जीरोज़ हैं उसको आप काउंट कर लोगे कितने हैं हमारे पास, वन टू थ्री फोर, ठीक है, फोर आ गया, आपने वन पॉइंट सिक्स का पॉइंट लगा लिया, एक तो वहाँ पे ख़त्म हो गया इसका जीरो, तो पीछे कितने रह गए आपके ten to the power four. तो ये साइंटिफिक नोटेशंस होते हैं आपके। नेक्स्ट आपकी है प्रिसीजन। तो प्रिसीजन भी इससे रिलेटेड है साइंटिफिक नोटेशन से। तो प्रिसीजन में क्या होता है, आप देखते हो, आप प्रैक्टिकल्स करते हो बहुत सारे, तो उसमें क्या होती है आपकी वेरियस मेजरमेंट्स आती है सेम क्वांटिटी की, ठीक है। तो जैसे आपने कोई भी एक्सपेरिमेंट किया, जैसे टाइट्रेशन वाला एक्सपेरिमेंट किया, तो उसमें आपकी वैल्यूज़ क्या आ रही है, फर्स्ट वैल्यू आपकी आ रही है टेन, फॉर एग्जांपल देखो टेन आ रही है, उसके बाद उसकी नाइन पॉइंट फाइव आ रही है, देन उसकी वैल्यू फिर से टेन आ गई। तो क्या हो गया, जो इसकी क्लोजनेस वैल्यू आपकी रियल एक्सपेरिमेंट की, तो आप उसको काउंट कर लेते हो। पर सीजन में क्या होता है, आपकी जो मेजरमेंट होती है मतलब वही सेम क्वांटिटी की जो वैल्यूज़ होती है उसके नियर अबाउट होती है, ठीक है। तो इसमें आप क्लोजनेस वैल्यूज़ को लेते हो। नेक्स्ट इज एक्यूरेसी।
तो एक्यूरेसी क्या होती है आपकी? Is the agreement of particular values to the true values of the result. तो इसमें क्या होता है, आपकी जो ट्रू वैल्यूज़ होती है, ठीक है, जैसे आपके पास 9.555 आ रही है तो आप उसको राउंड ऑफ करके क्या लिख लेते हो, 9.56, ठीक है, तो उसकी मतलब नियर अबाउट वैल्यूज़ लिख लेते हो, तो वो वाली वैल्यू एक्यूरेसी में आती है। नेक्स्ट इज सिग्निफिकेंट फिगर। तो ये आपकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म है, ये आपकी फिजिक्स में भी यूज़ होती है इसके बेसिस पे, लेकिन मोस्टली ये फिजिक्स में होता है, लेकिन आपकी ये chemistry में भी इसका यूज़ है, क्योंकि chemistry में भी आपके बच्चे न्यूमेरिकल्स वगैरह होते हैं, मेजरमेंट्स करते हो, एक्सपेरिमेंट करते हो, तो वहाँ पे ये सिग्निफिकेंट फिगर्स यूज़ होते हैं। तो बेसिकली क्या होते हैं बच्चे, ये डिजिट्स होते हैं, नंबर ऑफ डिजिट्स होते हैं, उनको इंडिकेट करते हैं। To express it more accurately express it with digit that are known with certainty. तो जब क्या होता है, कुछ जो हमारे पास वैल्यूज़ होते हैं, ठीक है, जिसका मतलब प्रॉपर, अ, उनका नहीं पता होता, जैसे हमारे पास जैसे 0.6 ऐसे ली वैल्यूज़ को 0.0006658 9 ऐसे लिखा, तो इनको सिंपल फॉर्म में यूज़, सिंपल फॉर्म में लिखने के लिए हम सिग्निफिकेंट फिगर्स का यूज़ करते हैं, ठीक है, जिनकी वैल्यू स्पेसिफाई नहीं होती, ठीक है, उनको डिजिट की फॉर्म में लिखते हैं बेसिकली, ऐसे बोल सकते हो। तो ऐसे हम आगे आ, इसके न्यूमेरिकल करते हैं तो आपको अच्छे से समझ आएगा बच्चे। तो कुछ इसके रूल्स हैं जिससे आप डिटरमाइन कर सकते हो सिग्निफिकेंट वैल्यूज़ को। तो क्या होता है फर्स्ट ऑफ ऑल, तो फर्स्ट में है, फर्स्ट रूल है हमारा all non zero digits are significant. जो सभी नॉन जीरो डिजिट्स होते हैं वो सारे सिग्निफिकेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल आप ले लो 6.9 है, तो इसमें क्या हो गया, आपके सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हो गए, तो आप बोलोगे इसमें हमारे सिग्निफिकेंट फिगर्स 2 है, ठीक है, क्योंकि वो नॉन जीरो तो नहीं है ना, आपके पास 6.9 है तो आपके पास नंबर तो बेटा 2 आ रहे हैं ना, तो उसको आप काउंट करोगे 6 इज 1 9 इज 2, ठीक है, तो इसके 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स हो गए। नेक्स्ट वन इज आपके पास जैसे और एग्जांपल लेते हैं, मैं आपके कर, करके दिखाती हूँ बेटा। जैसे आपने ले लिया 2.165, कितना भी ले लो आप, ऐसे ले लो, तो कितने आपके पास सिग्निफिकेंट फिगर्स आ गए, 5 इज 1, 6 इज 2, 1, 4। तो आपके पास यहाँ पे 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स आ गए। ऐसा नहीं है यहाँ पे जहाँ पे डेसिमल लगा होगा, ठीक है, उसके बाद वाले डिजिट भी आप काउंट करोगे, ठीक है। Next, next is the a zero become significant in case it comes, it comes in between non zero numbers. तो बच्चे क्या करना है आपने, जो जीरो है, ठीक है, आपके मतलब नंबर्स के बीच जो आती है, ठीक है, उसको भी आप काउंट करोगे, ठीक है। जैसे आपके पास लिखा हुआ है, अ, जैसे आप ले लो, आपके पास लिखा हुआ है 4.02, तो आपकी फर्स्ट रूल में हमने क्या पढ़ा, हम नॉन जीरो डिजिट्स को ही काउंट करते हैं सिग्निफिकेंट में। तो सेकंड में हम बोल रहे हैं हम जीरो को भी सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट करेंगे। तो ये बच्चे कैसे, इसका मतलब ये है अगर आपके डिजिट के बीच में जीरो आएगा तो आप उसको काउंट करोगे। ये देखो न्यूमेरिकल में 4.02 ऐसे लिखा हुआ है मैंने, तो मैं इस जीरो को काउंट करूँगी, वन टू थ्री, तो आपके पास थ्री इसके सिग्निफिकेंट फिगर्स आ गए। ऐसे आपको न्यूमेरिकल आ सकते हैं एग्जाम्स में, तो उनको आप ऐसे मतलब इनके सिग्निफिकेंट फिगर काउंट करोगे आप। Next is third rule, zeros at the beginning of number are not significant. अगर आपके जो भी आपके मतलब सिग्निफिकेंट वैल्यू दी गई है उसकी आप सिग्निफिकेंट वैल्यू निकालना चाहते हो, अगर आपके स्टार्टिंग में जीरो दिया हुआ है तो आप उसको काउंट नहीं करोगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ले लो आप, आपके पास दिया गया है जीरो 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 टू, तो ये देखो आगे जीरोज लगे हुए हैं, बीच में कोई नंबर नहीं है, तो आपके पास ओनली वन सिग्निफिकेंट फिगर आएगा इसका, ठीक है। Next is all zeros place to the right of a number are significant. अगर आपके पास जीरोज राइट प्लेस पे होंगे तो आप उसको सिग्निफिकेंट काउंट करोगे। फॉर एग्जांपल ले लो आप, आपके पास 16.0 है, ठीक है, तो आप उसको काउंट करोगे बच्चे, तो आपके पास थ्री सिग्निफिकेंट वैल्यूज आ जाएंगी। Next is in exponent notations the numerical portion represent the number of significant figure. तो इसमें क्या होगा बच्चे, आपके पास नोटेशंस दी गई हैं तो आप उसको सिग्निफिकेंट में चेंज करोगे। फॉर एग्जांपल आपके पास क्या दिया हुआ है, आपके पास ये देखो zero point zero zero four five दिया गया है, आप इसको सिग्निफिकेंट में चेंज करना चाहते हो तो कैसे लिखोगे आप, 4.5, तो हम इसके जीरो काउंट करेंगे, वन टू थ्री फोर, तो ten to the power four. In terms में आप उनको नोटेशंस को डिफाइन कर दोगे, ठीक है। ऐसे ही आप जैसे एवोगैड्रो नंबर लिखते हो उसमें भी नोटेशंस यूज़ किए गए हैं, ठीक है, उसमें भी आप काउंट करोगे, आपके पास फोर सिग्निफिकेंट फिगर्स आ जाएंगे। Next, the decimal point does not count towards the number of significant figures. तो डेसिमल पॉइंट को आप काउंट नहीं करोगे सिग्निफिकेंट फिगर को, क्योंकि आप देखते हो बच्चे, अब जब भी हम डेसिमल्स की वैल्यूज लिखते हैं हम लिखते हैं टू पॉइंट जीरो फाइव ऐसे लिखा हुआ है, तो आप अगर इसको बाय की फॉर्म में लिखना चाहोगे तो कैसे लिखोगे, टू जीरो फाइव बाई वन लिखते हो वहाँ पे डेसिमल की जगह पे, तो पीछे आप टू जीरोस लिखोगे क्योंकि हमारे पास टू डिजिट है डेसिमल के बाद। लेकिन जो सिग्निफिकेंट फिगर्स होते हैं वहाँ पे आप डेसिमल को, जो आपका डेसिमल है उसको नंबर काउंट नहीं करोगे, ठीक है, ये इसका रूल है। Next is for example the number, जैसे आपके पास three four five six zero one दिया हुआ है, इसके सिक्स सिग्निफिकेंट फिगर्स है, But can be written in different ways. But इसको आप अलग वे में लिखोगे सिग्निफिकेंट में चेंज करने के लिए आप इन, इनमें डेसिमल्स लगा दोगे। जैसे आप इनको थ्री वेज में लिख सकते हो, ये तीन वेज दिए गए हैं, जैसे आप, अ, three four five point six zero one भी लिख सकते हो, ठीक है, आगे भी पॉइंट ला सक-, लगा सकते हो, जहाँ एक डिजिट छोड़ के भी पॉइंट लगा सकते हो। ऐसे आप बच्चे किसी भी डिजिट को सिग्निफिकेंट फिगर्स में चेंज कर सकते हो। नेक्स्ट हम आपकी राउंडिंग ऑफ फिगर्स पढ़ेंगे आपकी नेक्स्ट क्लास में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सिग्निफिकेंट के न्यूमेरिकल आपके पेपर्स में पक्का आते हैं बच्चे, तो इनको अच्छे से करना। Thank you.